हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में आपको sunscreen बताने वाला हूँ Oily Skin के लिए, जो कि बेस्ट रहने वाली है। ना ही इससे आपकी स्किन कोई डार्क दिखेगी। काफ़ी लोगों को ये प्रॉब्लम रहती है कि हम कोई भी sunscreen यूज़ करते हैं इससे हमारी स्किन डार्क दिखने लग जाती है। सेकंड, कुछ लोगों को acne निकलने लग जाते हैं और थर्ड, कुछ लोगों को वाइट कास्ट पसंद नहीं आता। तो आज की वीडियो में कंप्लीटली ऐसी बेस्ट sunscreen मैं बताने वाला हूँ जो कि Oily Skin के लिए काफ़ी अच्छी रहने वाली है और आपको कोई भी दिक्कत उनके साथ में देखने को नहीं मिलेगी। कंप्लीटली बताऊँगा किस वजह से आपके लिए बेस्ट रहेगी, बट उससे पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। ओके, तो सबसे पहले कोई भी अगर आप sunscreen चूज़ कर रहे हो Oily Skin के लिए तो कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। अगर आप खुद से भी चूज़ करने जाते हो, ऐसा तो है नहीं कि मैं सारी sunscreen इस वीडियो में बता दूंगा, और बहुत सी sunscreen आती है जो कि Oily Skin के लिए स्पेशली बनाई गई है और काफ़ी बेस्ट भी रहती है। बट मैं बेस्ट sunscreen इसमें बताने वाला हूँ जो कि मुझे पर्सनली अच्छी लगती है और आपकी स्किन के लिए भी अच्छी रहने वाली है। सबसे पहले तो आपको देख लेना चाहिए उसमें एस पी एफ कितना है, ठीक है, सन प्रोटेक्शन फैक्टर कितना दिया गया है। एस पी एफ अगर आप ज़्यादा सन में नहीं जाते तो तीस भी चल जाएगा आपका, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आप कोई ऐसी जगह पे रहते हो, पहाड़ी इलाके पे रहते हो, वहाँ पे इतनी धूप वगैरह कई बार नहीं होती, ठंडी हवाएं वगैरह चलती रहती है, तो उस टाइम पे आपको एस पी एफ थर्टी तक चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आप जैसे कि राजस्थान साइड में रहते हो मेरी तरह, ठीक है, राजस्थान साइड के एरिया में रहते हो, वहाँ पे एस पी एफ फिफ्टी तक आपको जाना चाहिए, ठीक है, वो बेस्ट प्रोटेक्शन आपको दे देगा यूवी रेज से। तो अब सबसे पहले आपने तो एक फर्स्ट ये चीज़ देखनी है, सन प्रोटेक्शन फैक्टर कितना है, ठीक है, थर्टी या फिफ्टी आपके एरिया के हिसाब से, ठीक है। सेकंड चीज़ आ जाती है आपको जैसे कि पीए प्रोटेक्शन देखनी है, थ्री तो होनी चाहिए, प्लस थ्री प्लस प्रोटेक्शन होनी चाहिए, इससे अबव वो तो और भी अच्छी बात है। और आप कुछ यूवी फिल्टर्स वगैरह भी देख सकते हो, नहीं तो नॉन कोमेडोजेनिक जो रहती है जिसके कारण क्या आपको acne, ब्लैकहेड्स, व्हाइटहेड्स नहीं देखने को मिलते, यानी कि आपके पोर्स ब्लॉक नहीं होते उसके कारण। अगर नॉन कोमेडोजेनिक प्रोडक्ट या sunscreen यूज करते हो, इससे क्या आपके पोर्स नहीं क्लोज्ड होते हैं, जिसके कारण क्या आपको acne, ब्लैकहेड्स, व्हाइटहेड्स बनते हुए आपकी स्किन पे नहीं देखने को मिलते। तो कुछ चीज़ें रहती है, वो चीज़ें आप देख सकते हो, ठीक है। नई नई sunscreen निकलती रहती है, जैसे रोल ऑन वगैरह भी निकलते रहते हैं। अब एक चीज़ और बता दूं, अगर आपको जैसे Oily Skin के लिए sunscreen लेनी है तो हमेशा gel based sunscreen रहेगी, ऐसा नहीं कि क्रीम बेस्ड sunscreen ले रहे हो या मॉइस्चराइज बेस्ड sunscreen ले रहे हो तो वो आपकी स्किन के लिए नहीं बनाई गई। अगर आप वो यूज़ करते हो उससे आपकी स्किन डार्क भी दिख सकती है और हो सकता है आपकी स्किन पे acne भी निकलने लग जाए, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो अब मैं आपको बेस्ट sunscreen बता देता हूँ Oily Skin के लिए कौन सी रहती है, ठीक है। छः से सात sunscreen बताने वाला हूँ मैं। तो सबसे पहले आ जाती है फिक्स डर्मा की तरफ से आ जाती है शेडो sunscreen आती है, जो कि एस पी एफ फिफ्टी आपको देखने को मिल जाता है। इसके अंदर gel based sunscreen है ये, पी ए ट्रिपल प्लस की आपको इसके अंदर प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, जो कि acne prone skin के लिए, सेंसिटिव स्किन के लिए बेस्ट रहने वाली है, नॉन oily है और नॉन कोमेडोजेनिक है, ठीक है। यूवीए यूवीबी रेज से आपको प्रोटेक्ट करके रखेगी। तो इसकी तरफ जो जाना चाहते हैं सिक्स नंबर पे इस sunscreen को रख रहे हैं हम, तो आप इसकी तरफ भी जा सकते हो। फिफ्थ नंबर पे आ जाती है जो sunscreen थोड़ी कॉस्टली भी है, थोड़ी नहीं ज़्यादा ही कॉस्टली है, तो इसकी तरफ जो जाना चाहते हैं जा सकते हैं। ये सीटाफिल की आ जाती है, ठीक है। इसमें आपको S P F fifty plus की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, वेरी हाई प्रोटेक्शन ये देती है, ठीक है। लाइट जेल है बिल्कुल ऑल स्किन टाइप पे सूट कर जाएगा इन्होंने बताया, और ब्रॉड स्पेक्ट्रम प्रोटेक्शन है और वाटर रेजिस्टेंट भी है, ठीक है, और विटामिन ई भी इसके अंदर दिया गया है। तो ये sunscreen भी जो लेना चाहते हैं इसकी तरफ भी जा सकते हैं। अब ये यूवी रेज और यूवीबी रेज से भी आपको प्रोटेक्ट करके रखेगी, सन बर्न्स वगैरह, रेडनेस, स्किन एजिंग वगैरह, स्किन डार्कनिंग वगैरह से भी बचा के रखेगी। तो इसकी तरफ जो जाना जाता है जा सकता है, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद जो हमारी sunscreen आ जाती है डॉक्टर शेठ की तरफ से आ जाती है। इसमें आपको जैसे एस पी एफ फिफ्टी प्लस की ही प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, पी ए प्लस की आपको इसके अंदर प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी हाई है। और ये ऑयल कंट्रोल करेगी आपकी स्किन से, ड्राई टच देगी, मेट फिनिश, ठीक है, ऐसा नहीं कि आपको oily skin लगेगी इसको यूज़ करने के बाद में। अब इसके अंदर वन परसेंट नियासिनामाइड भी देखने को मिल जाता है जो स्किन के टोन को भी लाइटन करने में हेल्प करता है और आपके पोर्स को भी टाइटन करता है, ठीक है, ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी है। तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हो। हाइब्रिड सन फिल्टर्स आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं जो कि आपको सन से अच्छे से प्रोटेक्ट करके रखेंगे। तो ये sunscreen की तरफ भी जा सकते हैं, काफ़ी अच्छी रहने वाली है आप लोगों के लिए। नंबर फोर्थ पे आ जाती है रूफ की तरफ से आ जाती है, ये sunscreen लोशन है, ठीक है, ये oily skin पे अच्छे से सूट कर जाता है, ना ही आपकी स्किन कोई डार्क दिखेगी। ये बजट फ्रेंडली है, काफ़ी अच्छी sunscreen है और काफ़ी सही बजट में आ जाती है जो कि हर कोई अफोर्ड कर सकता है। इसमें आपको फिफ्टी प्लस की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, नॉन कोमेडोजेनिक है, वाटर रेजिस्टेंट भी है, ठीक है, dermatologically tested, P A double plus की आपको इसके अंदर प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है। तो ये थोड़ा सा एक नेगेटिव पॉइंट थोड़ा बोल सकते हैं, बाकी कोई दिक्कत नहीं है इसके साथ में। यूवीए रेज और यूवीबी रेज से भी आपको प्रोटेक्ट करके रखेगी जो कि काफ़ी सही है। तो आप इसकी तरफ भी जाना चाहो तो जा सकते हो। थर्ड sunscreen आ जाती है जिसकी तरफ आप जा सकते हो जो कि डर्माको की रहेगी, ठीक है। इसके अंदर वन परसेंट आपको हाइलुरोनिक एसिड देखने को मिल जाता है और साथ में इसके अंदर आपको विटामिन ई भी देखने को मिल जाता है। फ्रेगरेंस फ्री ये बनाई गई है, एस पी एफ फिफ्टी की आपको प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी, पी ए फोर प्लस की आपको इसके अंदर प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी हाई है, ठीक है। U V A rays, U V B rays से आपको बचाएगा, ब्लू लाइट प्रोटेक्शन भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी, ठीक है। इस sunscreen की तरफ भी आप जा सकते हो, best sunscreen है ये भी और काफ़ी ज़्यादा सेल भी हो रही है ये, तो ये भी जिसको लेनी है ले सकते हैं। और इसके अंदर आपको टाइटेनियम डाइऑक्साइड भी देखने को मिल जाता है। अब आ जाती है बात सेकंड नंबर पे हमारी कौन सी sunscreen आ जाती है, तो सेकंड नंबर पे आ जाती है बेलो फोटोस्टेबल की sunscreen आ जाती है। तो इस वजह से मेरे हैंड में आप देख सकते हो। तो इसके अंदर आपको क्या एस पी एफ फोर्टी प्लस की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, पी ए ट्रिपल प्लस की आपको प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, एट आवर फोटो स्टेबिलिटी यहाँ पे मेंशन किया गया, ठीक है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम की प्रोटेक्शन आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है, UV A rays, UV B rays से आपको प्रोटेक्ट करके रखेगी। वाटर और स्वेट रेजिस्टेंट है, यानी कि आपको पसीना वगैरह भी आता है और पानी वगैरह में जाने से भी ईजिली ये मतलब आपकी प्रोटेक्शन घटेगी नहीं, ये चीज़ बताना चाहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मेंशन है कि स्किन पीएच को भी मेंटेन करके रखती है ये और नॉन कोमेडोजेनिक है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। पचहत्तर ग्राम की आपको क्वांटिटी देखने को मिल जाती है, यानी कि सेवेंटी फाइव ग्राम की। तो ये sunscreen की तरफ भी जा सकते हो, ये भी ईजिली एब्जॉर्ब हो जाती है, कोई वाइट कास्ट वगैरह नहीं छोड़ेगी। जो भी sunscreen मैंने बताई है उसके किसी के साथ में भी ये दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी।
और आप Oily Skin पे भी यूज़ कर सकते हो, तो acne वगैरह भी आपके निकलते रहते हैं तो उनके लिए ये बेस्ट रहने वाली है sunscreen. अब आ जाती है नंबर वन पे कौन सी sunscreen आती है, तो नंबर वन पे आ जाता है acne यूवी sunscreen जेल। तो इसमें आपको एस पी एफ थर्टी की प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाती है और इसमें एक शायद एस पी एफ फिफ्टी वाला भी आता है, तो आप दोनों में से कोई भी चूज़ करके ले सकते हो, उसका प्राइस थोड़ा हाई रहेगा, ठीक है। अब जैसे मैं फिफ्टी वाले का ही आपको दिखा दूँ, बता दूँ कम्प्लीटली, तो इसमें आपको जैसे मैंने बताया एरिया वाइज ले लेना, तो अब मैं फिफ्टी वाले का बता रहा हूँ आपको। तो फिफ्टी वाले में जैसे आपको पी ए ट्रिपल प्लस की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, U V A rays U V B rays से आपको प्रोटेक्ट करके रखेगा विजिबल लाइट वगैरह से, ठीक है। और साथ में ऑयल फ्री है, नॉन कॉमेडोजेनिक है, वेरी वाटर रेजिस्टेंट है, यानी कि आपको पानी वगैरह से, मतलब ऐसा नहीं कि पानी में हाथ वगैरह डाला आपने या हल्का सा फेस पे पानी पसीना आ गया तो उससे निकल जाएगी, वो चीज़ आपको देखने को नहीं मिलेगी। बाकी sunscreen का असर बोला जाता है कि दो घंटे तक रहता है, तो उसके बाद आपको री अप्लाई करनी पड़ती है। तो ये sunscreen भी काफ़ी अच्छी है, नॉन ग्रीसी है, oily फ्री sunscreen है और अगर आपकी acne prone skin है तो उसके लिए बेस्ट रहने वाली है। अब मेरे अकॉर्डिंग आप लोग पूछोगे भैया आप बताओ कि हम इनमें से कौन सी sunscreen चूज़ करें, तो अगर मेरे अकॉर्डिंग देखना चाहते हो तो मैं बोलूँगा acne यूवी sunscreen की तरफ आप जा सकते हो, नहीं तो आपका बजट कम है तो आप जा सकते हो जैसे कि रूफ sunscreen लोशन की तरफ जा सकते हो, नहीं तो जैसे कि डर्माको की sunscreen की तरफ जा सकते हो। बाकी जो मैंने बताई है सभी बेस्ट है, आपका जो बजट रहता है आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, इनमें से जो आपके बजट में रहती है वो आप ले सकते हो। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।